दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा और स्क्रीन पर भी यही मॉडल आप देख पा रहे होंगे, जिसका साइज़ है पंद्रह बाई साठ। जी हाँ दोस्तों, हमारे एक फ्रेंड हैं, उन्होंने हमें उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैं प्लान क्रिएट कर रहा हूँ। हमारे फ्रेंड्स का रिक्वायरमेंट था कि उन्हें फ़र्स्ट फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर पर एक दुकान और पूरा हॉल और इसके बाद फर्स्ट फ्लोर पर पूरा House Plan चाहिए, तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन कर रहा हूँ। तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पंचागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ बेल आइकन दबा देने से मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस भी स्टार्ट की है। अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें कॉन्टैक्ट करें। वहाँ पर जैसे हमें आप कॉन्टैक्ट करते हैं, आपसे मैं बात करता हूँ, आपके रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूँ, लेकिन वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है। तो चलो, जो आज का प्लान है पंद्रह बाई साठ का, उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। इस प्लान में दोस्तों मैंने इसका ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर डिजाइन किया है। थ्री साइड क्लोज्ड है दोस्तों, मेन रोड पर ये हाउस है, लेकिन थ्री साइड क्लोज्ड है, आसपास चारों तरफ मकान इनके बने हुए हैं। फ्रंट में ही इसका डिजाइन है, तो पूरा बहुत ही बेहतरीन सा और सिंपल सा Low Budget house मैंने क्रिएट किया है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसको जूमिंग की, तो मैं इसे जूम करके आपको दिखा देता हूँ, मैक्सिमम जूम जितना हो सकता है, और जिससे आपको इसका रियलिस्टिक व्यू देखने। देखिए, ये वॉल की बात करें, सॉरी रेलिंग की बात करें, तो ये स्टील की रेलिंग है दोस्तों, जो कि राउंड करके पाइप लगे हैं स्टील के, और ये गुमटी है आपका। जब ये आप ऊपर आएंगे तो अभी पूरा समझ में आएगा, जब मैं बताऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप से। बगल में मैंने दो पेड़ खड़े कर दिए हैं, ये इसका मेन डोर है और ये इसका डोर है और ये एक विंडो है। तो ग्राउंड फ्लोर पर अगर हम चलते हैं तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है। मेन डोर से एंट्री करते हैं, ऊपर आपके वेंटिलेशन का है। ये दोस्तों एक दुकान है, फ्रंट में आपका एक लगभग दस बाई दस का एक दुकान है, जिसके लिए मैंने अलग से डोर और विंडो दिया है सेपरेट करके। हालांकि यहाँ पर आप शटर भी लगा सकते हैं, वो आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अब जैसे अंदर जाते हैं इस दुकान पर, और मैंने कोई भी इंटर नहीं दिया, आप कहाँ से डायरेक्टली सिर्फ गैलरी जो आपका दिया है मेन गेट, यहाँ से पूरा हॉल क्रिएट कर दिया। और ये स्टेयर्स जिससे आप ऊपर जाएंगे, स्टेयर्स मैंने दो जगह टर्न किया है, जिससे आपका ज़्यादा जगह वेस्ट ना हो और कम जगह में आपकी स्टेयर्स बन जाए। तो ये तो पूरा हॉल है ग्राउंड फ्लोर में, और ये फ्रंट में एक दुकान है बस, और यहाँ पर मैंने कुछ भी ग्राउंड फ्लोर पर क्रिएट नहीं किया है। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। फर्स्ट फ्लोर पर जैसे आते हैं तो स्टेयर्स के माध्यम जैसे आप आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ से आप सबसे पहले आपको मिल जाता है किचन, क्योंकि यहाँ पर किचन मैंने इसलिए क्रिएट किया है क्योंकि यहाँ प्रॉपर वेंटिलेशन होगा, हवा आपका दोनों तरफ विंडो लग जाएगा और प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन होगा। मेन डोर ये है। इसके बाद ये आपका लेट एंड बाथ का माइंड है एक पूरा, इसके लिए डोर मैंने यहाँ से दिया है। पर जस्ट इसके बगल में एक बेडरूम आपको मिल जाता है बड़ा सा, और जस्ट पीछे जो कि गैलरी वो गैलरी से आप जाएँगे, जस्ट सामने एक बेडरूम है पीछे दस बाई दस का, उसके साथ अटैच्ड लेट एंड बाथ है एक, और एक स्टोर रूम भी मैंने यहाँ पर दिया है। दस बाई दस का room, attach latrine bath, store room, ये आपके एक बेडरूम, दो बेडरूम हो गए, ये एक और लेट एंड बाथ है कंबाइंड, ये आपका किचन है, ये स्टेयर्स है, और ये आपका यहाँ पर पूरा ओपन स्पेस है। अगर फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में भी आप एक अगर बनवाना चाहते हैं तो पंद्रह बाई दस का एक बेडरूम बन जाएगा, या आप इसे ओपन स्पेस रखें, ये आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। मैंने फ्रंट से ये डोर दिया है जहाँ से आप एंट्री करेंगे या बाहर आएंगे, और ये एक वेंटिलेशन के लिए विंडो दिया है जिससे पूरा घर का आपका वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से होता रहेगा। अगर और भी आप वेंटिलेशन करना चाहते हैं तो ये आपका जो लेट एंड बाथ है इसके सामने आप जाल रखवा सकते हैं, या किचन के ये जो गैलरी टाइप का यहाँ पर एक ऊपर छत पर जाल रखवा सकते हैं, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। अगर हम बात करें नीचे वाले ग्राउंड की तो वहाँ पर भी ये अगर आप यहाँ पर जाल रखवा लेंगे तो पूरा नीचे भी वेंटिलेट होता रहेगा आपका घर। तो ये तो बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। और रेलिंग मैंने जैसे कि आपको बता दिया स्टील का रेलिंग है, ये लगभग साढ़े तीन फुट का छज्जा निकाल कर मैंने क्रिएट किया है। तो ये पंद्रह बाई साठ में पूरा House Plan नीचे से ऊपर तक आपका बनकर रेडी हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर दोस्तों मैंने कुछ भी क्रिएट नहीं किया, साढ़े तीन फुट का चारों तरफ बाउंड्री, जो स्टेयर्स था उसको ढकने के लिए गुमटी और ये डोर है जिससे आप छत पर आ पाएंगे, और इसको मैंने ढक दिया, ये इसमें छत बना दिया, और ये आपका प्रॉपर तरीके से जो देख पा रहे होंगे आपका रेलिंग क्रिएट हो जाता है। तो पंद्रह बाई साठ में बहुत ही बेहतरीन सा प्लान है जिसमें ग्राउंड फ्लोर बेसमेंट रखना चाहते हैं तो वो, अगर आप यहाँ घर बनाना चाहते हैं तो जो, जो मैंने ऊपर डिज़ाइन दिया है फर्स्ट फ्लोर पर वही आप नीचे भी दे सकते हैं, और आपका प्रॉपर तरीके से घर वेंटिलेशन भी होगा, प्रॉपर तरीके से जगह भी आपके पास रहेगी। तो इस मकान में सारी चीज़ें हैं, इसे दुकान भी है, हॉल भी है, घर के रहने के लिए सारे बेडरूम वगैरह सब कुछ आपको व्यवस्थित मिल जाता है। तो ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, और जो हमारे फ्रेंड थे उनके लिए वीडियो मैं डेडिकेट करना चाहूँगा, आप उन्हें ज़रूर एक बार वॉच करें, इस वीडियो को ज़रूर वॉच करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस प्लान को शेयर करें जिसमें और भी लोग अगर उन-, उनके प्लान पंद्रह बाई साठ के हैं तो वो इस मॉडल को क्रिएट करा सकें। हालांकि सिंपल और Low Budget है, अगर आप इसमें और मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो आपकी रिक्वायरमेंट पे कर, कर, डिपेंड करता है कि आप और भी स्टाइलिश बना सकते हैं। तो चलो इस प्लान को ब्रेक करेंगे। अगले वीडियो में हम एक नया वीडियो लेकर आएंगे अगले सेशन में, जो कि या तो हमारी पेड सर्विस से रिलेटेड होगा या तो हमारा आप जो सब हमें कमेंट करते हैं उन किसी भी सब्सक्राइबर का प्लान हो सकता है। तो आप भी अगर कोई क्रिएट करवाना चाहते हैं घर तो आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करें या कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.